नमस्कार, astro Tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आज जो आप लोगों ने सवाल पूछे हैं वो सवाल हम क्रम से लेंगे। पहला सवाल वास्तु का ले लेते हैं। राजीव गुप्ता जी ने पूछा। राजीव गुप्ता जी का सवाल है कि क्या सीढ़ी के नीचे मंदिर बनाना चाहिए? मंदिर को लेके बड़े सवाल आ रहे हैं, तो क्या सीढ़ी के नीचे मंदिर बनाना चाहिए? ये आपका सवाल लेंगे, बहुत अच्छा वैलिड क्वेश्चन है। दूसरा सवाल योगेश सचदेवा जी ने पूछा है। योगेश सचदेवा जी ने बर्थ की डेट लिख दी है, प्लेस लिख दिया, लेकिन बर्थ टाइम नहीं लिखा, तो आपकी कुंडली नहीं बन पाएगी। लेकिन सवाल जरूर लेंगे क्योंकि आपने पूछा है अबाउट करियर एंड merriage. तो करियर के बारे में तो हमने डिस्कस किया था, पिछला एपिसोड आपने देखा होगा कि कुंडली में कौन से घर से करियर देखते हैं और कैसे तय होता है करियर, उसके बारे में हमने बात की थी, तो वो वाला एपिसोड ज़रूर देखें। merriage के बारे में भी आपने पूछा, तो merriage का डिस्कस करेंगे कि किस हाउस से merriage देखते हैं कुंडली में और कौन से ग्रह जो है merriage कराने में मदद करते हैं, कौन से ग्रह आपकी कुंडली में मदद करेंगे शादी कराने में, तो उनसे संबंधित उपाय कर लिए जाएं ताकि आपकी इच्छा पूर्ण हो। तो ये दो सवाल ले लेते हैं। सबसे पहले राजीव गुप्ता जी का सवाल ले लेते हैं कि मंदिर के नीचे, आ, सीढ़ी के नीचे मंदिर होना चाहिए कि नहीं। देखिए, मंदिर बहुत ही पवित्र जगह होती है, बहुत पवित्र जगह होती है जहां आप बैठ करके अपने इष्ट देव की उपासना करते हैं, अपने इष्ट देव का पूजन करते हैं। मंदिर वो जगह होती है जो आपको शांति प्रदान करती है, मन को शांत करती है और आपके अंदर पॉजिटिविटी का संचार करती है। तो मंदिर को बहुत हल्के में मत लीजिए। हमने देखा बहुत सारे लोग बड़े-बड़े घर बनाते हैं लेकिन मंदिर जो है अच्छा नहीं बना पाते हैं। मंदिर के लिए बहुत लोग स्थान बनाना ही भूल जाते हैं। बड़े-बड़े घर बनाए लेकिन मंदिर के लिए स्थान बनाना भूल गए। बोले पंडित जी हम भूल गए तो कि इस कमरे में मंदिर बना रहे हैं, उस कमरे में मंदिर बना रहे हैं, यहाँ भगवान की फोटो टंगा रहे हैं, वहाँ टंगा रहे हैं, वहाँ मूर्ति रख रहे हैं। मंदिर के महत्व को जिन लोगों ने समझा है उन लोगों ने अपने घर में बहुत अच्छा मंदिर बनाया है और उन लोगों के घर में सुख शांति ज़्यादा रही है। तो मंदिर हमेशा अपने घर में नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में बनाएं, उत्तर पूर्व दिशा में बनाएं। मंदिर कभी भी सीढ़ी के नीचे ना बनाएं, जैसा अभी सवाल राजीव गुप्ता जी ने पूछा, बिल्कुल उचित नहीं है सीढ़ी के नीचे मंदिर बनाना, क्योंकि भैया आप सीढ़ी से चढ़ के जाओगे ना और नीचे आपने मंदिर बना लिया, मंदिर आपका नीचे बना लिया आपने और ऊपर सीढ़ी, सीढ़ी से हम चढ़ के जा रहे हैं, तो मंदिर के ऊपर से चढ़ के जाना किसी भी लिहाज से उचित नहीं है।
कई ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से बिल्कुल सलाह नहीं दी जाएगी कि आप जो है मंदिर सीढ़ी के नीचे बनाएं। पहला कारण तो यही समझ लीजिए, मंदिर के ऊपर से पैर रख के जाना उचित नहीं होगा। सीढ़ी के नीचे मंदिर बनाने से आपको फ़ायदा नहीं, नुकसान हो सकता है। तो मंदिर अपने घर में आप नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, उत्तर पूर्व दिशा में बनाएं। मंदिर कभी बेडरूम में ना बनाएं, मंदिर कभी रसोई घर में ना बनाएं। मंदिर का स्थान अलग रखें, चाहे छोटा ही मंदिर बनाएं, लेकिन मंदिर को सेपरेट अलग स्थान में बनाएं और वहाँ पवित्रता का ख्याल रखें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कभी भी मंदिर टॉयलेट के बगल में ना बनाएं, टॉयलेट से दूर मंदिर होना चाहिए। मंदिर आपका जितना अच्छा, जितना सुंदर, जितना बढ़िया स्थान में बनेगा, उतनी ही ज़्यादा आपके घर में सुख शांति रहेगी। इसलिए जब मंदिर बना रहे हैं घर में तो बहुत आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। और आप चाहे ज़मीन लेकर घर बनवा रहे हैं या आप बना बनाए फ्लैट खरीद रहे हैं, तो उसमें जो है मंदिर का स्थान ज़रूर बनाएं और कोशिश करें कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में बनाएं, ताकि मंदिर में पॉजिटिविटी जनरेट हो और वो पॉजिटिविटी आपके पूरे घर में फैले। और जब आप मंदिर में पूजा करने आएँ तो आपको वो पॉजिटिविटी मिले, आपका मन जो है शांत हो पूजा करने से, पूजा का लाभ आपको मिले। तो इसलिए मंदिर सीढ़ी के नीचे नहीं बनाना है। दूसरा सवाल ले लेते हैं योगेश योगेश सचदेवा जी का। योगेश जी, आपने जन्म का समय लिखा होता तो हम आपकी कुंडली भी बनाते और डिटेल में बात करते आपकी कुंडली के हिसाब से भी। आ, सवाल ले लेते हैं, आपने करियर एंड merriage के बारे में पूछा। merriage की बात कर लेते हैं कि merriage कब होती है और कौन से ग्रह इसमें मदद करते हैं। देखिए, कुंडली में जो merriage का स्थान है वो सातवें घर से देखा जाता है। सातवां घर, सातवें घर का स्वामी कहाँ बैठा है? लग्न में बैठा है, सातवें घर में बैठा है, भाग्य स्थान नौवें घर में बैठा है, पांचवें घर में कहाँ बैठा है, सातवें घर पर किन ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है, कहीं क्रूर ग्रह तो नहीं देख रहे हैं, कहीं शनि की दृष्टि तो नहीं है, कहीं राहु की दृष्टि, राहु तो नहीं बैठा है, कहीं मंगल की दृष्टि तो नहीं है, मंगल तो नहीं बैठा है सातवें घर में। ये सारी चीज़ें इफेक्ट करती हैं सातवें घर को। तो merriage, जिनकी merriage में डिले होता है, बहुत सारा हमने देखा, एनालिसिस किया कि जो लोग मांगलिक होते हैं उनकी merriage में थोड़ा सा डिले होता है, बाधा आती है। सातवां घर merriage का स्थान है, अगर वहाँ शनि बैठ जाए डिले होती है merriage. मंगल, शनि, राहु, केतु ये अगर बैठे हों साथ में घर में, बड़ी बाधा खड़ी करते हैं, शादी नहीं होने देते। अगर किसी तरह शादी हो भी गई तो उसको तोड़ने में लगे रहते हैं ये ग्रह कि किसी तरह शादी टूट जाए, चलने नहीं देते, बड़ी परेशानी क्रिएट करते हैं ये ग्रह। तो और दूसरी जो है, मान लीजिए कि क्रूर ग्रह बैठे हुए हैं, उनकी महादशा या अंतर्दशा आ गई तो उस समय शादी नहीं होने देंगे, परेशानी करेंगे, बात चलेगी लेकिन बात बीच में टूट जाएगी, शादी की बात शुरू होगी, कोई ना कोई बाधा आ जाएगी, कोई ना कोई परेशानी आ जाएगी। तो ये महादशा अंतर्दशा अगर क्रूर ग्रहों की हो तो इन क्रूर ग्रहों की वजह से भी शादी पर असर पड़ता है, होने नहीं देते। मदद कौन करते हैं? बृहस्पति बहुत ही शुभ ग्रह है, शादी में बड़ी मदद करता है। मान लीजिए कि बृहस्पति की दृष्टि सातवें घर में पड़ रही है तो आपकी शादी में मदद करेगा, जीवन साथी अच्छा दिलाएगा और आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रखेगा। तो बृहस्पति की दृष्टि बहुत शुभ मानी जाती है, अगर ये सातवें घर में पड़े तो बहुत अच्छा माना जाता है। दूसरा जो है, शुक्र भी जो है मैरिड लाइफ को ठीक रखने में मदद करता है, तो शुक्र की दृष्टि पड़े, शुक्र बैठा हो तो अच्छा रहता है। बुध बैठा है तो बुध से भी कोई परेशानी नहीं होती है। तो बृहस्पति सबसे ज़्यादा हेल्प करता है। शादी कब होती है, कब शादी होने की संभावना ज़्यादा होती है? सातवें घर का जो स्वामी है उसकी महादशा और अंतर्दशा चल रही हो, उस समय शादी होने की संभावना ज़्यादा होती है। लग्नेश की महादशा या अंतर्दशा चल रही हो, उस समय शादी होने की संभावना ज़्यादा होती है। मान लीजिए लग्नेश की महादशा और जो सप्तमेश है, सातवें घर का स्वामी है, उसकी अंतर्दशा चल रही हो तो उस समय शादी होने की संभावना ज़्यादा होती है। भाग्येश यानी नौवें घर का जो स्वामी है उसकी महादशा या अंतर्दशा चल रही हो तो शादी में मदद मिलती है। भाग्येश की महादशा चले और सप्तमेश की अंतर्दशा चले तो भी हमने देखा है शादी हो जाती है। तो कुछ ग्रह हैं और कुछ ग्रहों की महादशाएं हैं, अंतर्दशाएं हैं जो मदद करती हैं शादी करने में। कौन सा उपाय बड़ा कारगर होता है शादी करने में, ये भी आपको बता दें। तो ये आप भी उपाय कर सकते हैं। योगेश सचदेवा जी जो merriage के लिए उपाय बताने जा रहे हैं, इससे शादी होने की संभावना बढ़ जाती है। सबसे सरल और सस्ता उपाय है भगवान शिव का पूजन। बहुत सस्ता उपाय, कोई ज़्यादा पैसे खर्च नहीं होने, पैसा चाहे तो आप खर्च भी नहीं होगा, बिल्कुल जीरो एक्सपेंसेस में उपाय कर सकते हैं। क्या उपाय है? भगवान शिव के मंदिर जाइए, भगवान शिव को जल चढ़ाइए, लोटे में जल भरें, कोई पैसा नहीं खर्च हुआ आपका, भगवान शिव को चढ़ाएं, नंदी जी को चढ़ाएं, भगवान शिव का जो परिवार है, गणेश जी, कार्तिकेय जी, माँ माँ पार्वती जी, पूरे शिव परिवार को स्नान कराइए। और इसके बाद मंदिर में चंदन मिल जाएगा, वहीं पर चंदन घिस करके भगवान शिव, गणेश जी, कार्तिकेय जी, माता पार्वती जी सबको लगाइए और मिल जाए कहीं से बेलपत्र तो बेलपत्र चढ़ा दीजिए, नहीं मिलता तो कोई परेशानी की बात नहीं है। वहीं बैठ करके नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें, भगवान शिव की आरती कर लें। ये उपाय करिए, भोलेनाथ से प्रार्थना करिए कि आपकी शादी जल्दी हो जाए, जो बाधाएं आ रही हैं वो सब दूर हों। विवाह में आ रही बाधाओं को भगवान शिव की कृपा से बहुत जल्दी दूर किया जा सकता है। भगवान भोलेनाथ का पूजन शुरू करिए, जल चढ़ाना शुरू करिए, बहुत जल्दी बाधा दूर होगी, आपकी शादी हो जाएगी। पहला उपाय ये। दूसरा उपाय बृहस्पति का उपाय। बृहस्पतिवार के दिन आप भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी का पूजन करें, पीले रंग की मिठाई का भोग लगाएं और गरीबों को प्रसाद बांटें। इससे भी बड़ा लाभ होता है, ये उपाय भी कर सकते हैं। तीसरा उपाय, बृहस्पतिवार के दिन भीगी हुई चने की दाल गौ माता को खिलाएं। उसमें एक पीस गुड़ रख लीजिए और गौ माता को खिलाइए। इस उपाय से भी बहुत सारे लोगों को लाभ हुआ है, उनकी शादी हुई है, तो इससे भी आपको फ़ायदा हो सकता है। ये तीन ऐसे सरल उपाय हैं जिनको कोई भी कर सकता है। इन उपाय के कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। आप ये, ये उपाय जो आपको अच्छा लगता है, आसान लगता है, इनमें से कोई भी उपाय करिए, आपके विवाह में जो बाधाएं आ रही हैं वो सब दूर होंगी और आपकी अच्छी शादी हो जाएगी। तो प्रवीण मिश्रा से पूछो कार्यक्रम में आप सब के सवालों का स्वागत है। आप अपने सवाल भेजिएगा, कमेंट बॉक्स में बस लिख दें, पूरी बर्थ डिटेल लिखें। अगर आप चाहते हैं कुंडली के माध्यम से आपके सवाल का जवाब दिया जाए तो पूरी बर्थ डिटेल लिखिएगा, जन्म की तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान, ताकि आपकी कुंडली बनाई जा सके और आपके सवाल का जवाब दें। अगर जन्म का समय नहीं पता, जन्म की तारीख नहीं पता, कोई बात नहीं है, आप अपना सवाल भी लिख दीजिए। अगर आपका सवाल अच्छा होगा, जनहित में होगा और लोगों को भी उस सवाल से फ़ायदा होगा, तो वो सवाल भी हम कार्यक्रम में शामिल करेंगे। उद्देश्य ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ हो, तो इस, उस तरह के सवाल भी कार्यक्रम में शामिल करेंगे। तो अभी वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। बहुत जल्दी फिर मुलाकात होगी कल। देखते रहिए astro Tak. बोलिए जय श्री कृष्ण।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।